Winter वाली स्पेशल मैगी बनाने के लिए गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखेंगे, इसमें मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे, ऑयल को गर्म होने देंगे। अब इसमें जीरा और हींग का तड़का लगाएँगे। साथ ही इसमें लहसुन और हरी मिर्च को छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर ले लिया था, उसे इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसे थोड़ी देर कुक कर लेंगे। लहसुन को थोड़ा सा गोल्डन कर लेंगे। अब प्याज, आलू और गाजर को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है, उसे इसके अंदर ऐड कर देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हरे मटर ऐड करेंगे और उसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियोस को लाइक करें। इसे अच्छे से चला लेंगे। अब इसे कवर कर देंगे और इसे कुक होने देंगे, मतलब सब्जियों को पकने देना है। थोड़ी देर के बाद चेक करेंगे। मैंने मैगी बॉयल होने के लिए पानी रख दिया है गर्म होने को। अब इसमें हल्दी और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। साथ ही इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। धनिया पाउडर से इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसमें कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे। ये देसी टमाटर हैं, एक बड़े साइज का टमाटर था। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसे कवर कर देंगे। थोड़ी देर के बाद चेक करेंगे। अब इसमें कटे हुए ब्रोकली ऐड करेंगे। ब्रोकली का टेस्ट भी इसमें काफ़ी अच्छा आता है और ब्रोकली काफ़ी हेल्दी भी होते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे फिर से कवर कर देंगे। पानी भी अच्छे से बॉयल हो गए हैं, मतलब गर्म हो गए हैं। अब मैगी को इसके अंदर ऐड कर देंगे और मैगी को बॉयल होने देंगे। सब्जियों को चेक करेंगे, इसे अच्छे से चला लेंगे। अब मैगी के साथ में जो मसाला आता है, सारे ही मसाले इसके अंदर ऐड कर देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब बॉयल की हुई सारी मैगी को इसके अंदर डाल देंगे। मैं इसके पानी का भी इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपको बिल्कुल ड्राई चाहिए तो फिर आप पानी को ना इस्तेमाल करें, उसे फेंक दें। अब अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को बिल्कुल फुल पे करके और थोड़ा सा इसके पानी को जला लेंगे या सुखा लेंगे। अब हरा धनिया ऐड करेंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। मैगी बिल्कुल तैयार हो गई है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। Thank you for watching.